Hello everyone, I am Niharika Srivastava और इस वीडियो में हम क्लास टेंथ science का chapter two acid base and salt के बारे में पढ़ेंगे। एसिड बेस और सॉल्ट एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट चैप्टर है chemistry में। ये क्लास टेंथ के लिए तो इम्पॉर्टेंट है ही है, लेकिन जो इसके टॉपिक्स हैं ये हमारे कॉम्पिटिशन एग्जाम्स में भी हमारी हेल्प करते हैं। तो इस चैप्टर को हम अच्छे से समझने की कोशिश करेंगे। अब एसिड बेस और सॉल्ट स्टार्ट करने से पहले हम एसिड बेस और सॉल्ट होता क्या क्या है ये देख लेते हैं, मीन्स इनके बीच में क्या डिफरेंस है और हम इनको कैसे पहचानते हैं। सबसे पहले एसिड देखते हैं। तो एसिड की फर्स्ट प्रॉपर्टी है कि वो कैसे होते हैं, सॉर होते हैं टेस्ट में, मीन्स खट्टे होते हैं टेस्ट में। बेस क्या होते हैं, बेस होते हैं बिटर होते हैं, मीन्स कड़वे होते हैं, और सोपी होते हैं, मीन्स साबुन की तरह लगते हैं टच करने में, मतलब जब इन्हें हम छूते हैं तो ये हमें सोप जैसी फीलिंग देते हैं, मीन्स सोप जैसा लगता है हमें। और जो सॉल्ट होते हैं वो न्यूट्रल होते हैं, सॉल्ट को ही हम न्यूट्रल सॉल्यूशन भी बोलते हैं, और इनका कोई भी पर्टिकुलर टेस्ट नहीं होता। जैसे एसिड और बेस का पर्टिकुलर टेस्ट है कि एसिड क्या है वो सॉर होंगे और Bases बिटर होंगे, वैसे ही जो सॉल्ट्स होते हैं उनका कोई भी टेस्ट, एक पर्टिकुलर टेस्ट नहीं है। सेकेंड प्रॉपर्टी सेकेंड प्रॉपर्टी है सेकेंड प्रॉपर्टी है एसिड की कि डिसॉल्व, जब इनको हम डिसॉल्व करते हैं मीन्स घोलते हैं पानी में, तो ये H plus ions release करते हैं। वैसे ही बेस को जब पानी में डिसॉल्व किया जाता है तो ये OH माइनस आयन रिलीज करते हैं, और जो सॉल्ट होते हैं वो H प्लस आयन भी रिलीज कर सकते हैं और OH माइनस आयन भी रिलीज कर सकते हैं, मीन्स कोई से भी आयन रिलीज कर सकते हैं। अब इनके कुछ एग्जाम्पल्स देख लेते हैं। पहले एसिड के देखते हैं। जो Acids होते हैं, एसिड कौन कौन से होते हैं हमारा, HCl है, HNO3 है, H2SO4 है। तो देख लेते हैं जब ये पानी में इनको डिसॉल्व किया जाता है, मतलब HCl की अगर HCl को अगर हम पानी में डिसॉल्व कर रहे हैं, मीन्स इसकी रिएक्शन करा रहे हैं H2O से, तो ये क्या करेंगे, H प्लस आयन रिलीज करेंगे और इसके साथ साथ Cl माइनस आयन रिलीज करेंगे। आयंस वाला चैप्टर आपने क्लास नाइन्थ में पढ़ रखा होगा, तो आई होप आप लोगों को पता होंगे कि आयंस क्या होते हैं और इन्हें कैसे देखा जाता है। तो उसके अकॉर्डिंग हमारा जो Cl होता है वो कैसा है, माइनस आयन होता है उस पर। तो हम क्या कर, ये HCl क्या करेगा, वाटर में डिसॉल्व होने के बाद H प्लस आयन देगा और Cl माइनस आयन देगा। ऐसे ही दूसरा देख लेते हैं, अगर हमारा H2SO4 भी क्या है, एक हमारा एसिड है, और जब इसको भी वाटर में डिसॉल्व किया जाता है तो क्या करता है, ये भी H प्लस आयन देता है और इसके साथ साथ SO4 ion, SO4 two minus ion भी रिलीज करता है। नेक्स्ट देख लेते हैं, HNO3 भी हमारा क्या है, एक एसिड है और ये भी क्या करता है हमारा, जब इसे वाटर में डिसॉल्व किया जाता है तो ये भी क्या करता है, H प्लस आयन देता है और NO3 माइनस आयन देता है। ठीक, ऐसे ही जो हमारे Bases होते हैं ये क्या करते हैं, OH माइनस आयन रिलीज करते हैं। तो इनके एग्जाम्पल देख लेते हैं। अब बेस क्या होते हैं हमारे, NaOH हमारा क्या है, बेस है एक, और इसकी अगर रिएक्शन हम वाटर से कराते हैं, मीन्स वाटर में डिसॉल्व किया जाता है, तो ये हमारा देता है Na प्लस आयन और इसके साथ साथ रिलीज क्या होता है हमारा OH माइनस आयन। फिर KOH अगर वाटर के साथ डिसॉल्व किया जाता है तो O प्लस आयन देता है, वो K हमारा क्या करता है, पोटेशियम प्लस आयन रहता है और OH माइनस आयन रिलीज करता है। ऐसे ही MgOH2, इसको हम वाटर के साथ जब रिएक्ट कराते हैं तो ये भी हमारा क्या करता है, Mg प्लस आयन रिलीज करता है और साथ में OH माइनस आयन रिलीज करता है। ये हमारे क्या है कुछ, ये हमारे थे Acids के एग्जाम्पल जो वाटर में डिसॉल्व होने के बाद हमारे प्लस आयन देते थे, और ये Bases के एग्जाम्पल्स थे जो वाटर में डिसॉल्व होने के बाद, देखो यहाँ पे सब में क्या है, OH माइनस आयन रिलीज हो रहा है, सब में OH माइनस आयन निकल रहा है। तो इससे हमें पता चला कि क्या पता चला कि जब हम Acids को बेस, वाटर में डिसॉल्व कर रहे हैं, मतलब मिला रहे हैं, तो वो हमारा H प्लस आयन दे रहा है, और जब बेस को हम वाटर में मिलाते हैं तो वो OH माइनस आयन देता है। तो ये भी क्या है, एक तरह का हमारा पता करने का तरीका है कि बेस क्या होते हैं और Acids क्या होते हैं। ठीक, अब जो हमारा सॉल्ट होता है वो तो कोई भी दे सकता है, तो इनके एग्जाम्पल्स अभी हम नहीं देखेंगे, जब हम सॉल्ट पढ़ेंगे तो हम इसके आगे का भी समझेंगे। ठीक है, इसके बाद हम देख लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट हमारे जो Acids होते हैं जो हमें अपने फ्रूट्स में, वेजिटेबल्स में और जो हम डेली चीज में यूज करते हैं, वो क्या होते हैं हमारे, ये हैं। देखिए विनेगर में हमारा जो सिरका होता है उसमें हमें मिलता है एसिटिक एसिड, ऑरेंज में सिट्रिक एसिड, टर्मरिक में टाइट्रिक एसिड, पटेटो टमाटो में ऑक्सैलिक एसिड, कर्ड में हमारा कर्ड मतलब दही, या फिर अगर हम सॉर मिल्क भी कह सकते हैं, खट्टा दूध, उसमें हमें मिलता है लैक्टिक एसिड, लेमन में सिट्रिक एसिड, आंट स्टिक में मैथनोइक एसिड, ऐसे ही हमारे दे रखे देखिए। और स्पिनच में हमारा मैलिक एसिड, मसल क्रैम्प्स जो हमारे बॉडी में जब हम मसल्स बनाते हैं, जो बॉडी बिल्डर्स लोग होते हैं वो मसल्स करते हैं तो उनकी बॉडी में क्या आते हैं, क्रैम्प्स आ जाते हैं, वो भी किसकी वजह से होते हैं, लैक्टिक एसिड की वजह से होते हैं। जो बैटरी हमारे घर पे हम यूज़ करते हैं, चाहे वो इन्वर्टर की बैटरी हो गई, मोबाइल की बैटरी या फ़ोन की बैटरी, कोई सी भी बैटरी, उसमें सल्फ्यूरिक एसिड होता है। स्टमक एसिडिक, जो हमारे पेट में भी एक एसिड बनता है, कभी-कभी ऐसे खट्टी डकारें ऐसी आती है ना, वो किसकी वजह से होती है, HCl की, हाइड्रोक्लोरिक एसिड की वजह से।
फूड प्रिजर्वेटिव प्रिजर्वेटिव्स जो फूड में डाला जाता है खाना जिससे फूड जल्दी ख़राब ना हो, या फिर अचारों में देखा होगा कि एक एसिड सा डालते हैं जिससे अचार हमारे ख़राब ना हो, वो कौन सा एसिड होता है? बेंजोइक एसिड। तो ये कुछ एसिड ऐसे हैं जिनको जो हमारे डेली बेस पे काम आते हैं, मीन्स जो हमारे लिए फ़ायदा देते हैं या फिर हम जिनको यूज़ करते हैं, ये एसिड वो वाले एसिड्स हैं। अब सारे एसिड्स ऐसे तो नहीं होते जिनको हम टच कर सकें, कुछ एसिड्स ऐसे भी होते हैं जो हमारे बॉडी को हार्म करते हैं, जैसे एच सी एल हम ऐसे नहीं छू सकते, एच एन ओ थ्री है ये हम ऐसे नहीं पकड़ सकते, अगर हमने पकड़ लिया तो हमारी तो क्या होगा, हाथ जल जाएगा या फिर हमें हार्म करेंगे। तो कुछ एसिड्स ऐसे भी होते हैं जिनको हम ऐसे नहीं देख सकते, तो हम उन्हें कैसे पता लगाते हैं? उनको हम पता लगाने के लिए हम indicators का यूज करते हैं, जो अभी हम आगे पढ़ेंगे indicators. Indicators पढ़ने से पहले हम एसिड की कुछ प्रॉपर्टीज और देख लेते हैं। जैसे एसिड की फर्स्ट प्रॉपर्टी देखते हैं, अगर एसिड को हम किसी मेटल से रिएक्ट करा रहे हैं, मेटल पता है कौन कौन से होते हैं? मेटल हमारा जैसे जिंक क्या है, एक मेटल है, तो अगर हम किसी भी एसिड को मेटल से रिएक्ट कराते हैं तो वो हमें क्या रिलीज करता है, जब उनकी रिएक्शन होती है तो वो क्या बनाते हैं, सॉल्ट बनाते हैं और एच टू गैस रिलीज होती है। तो एग्जाम्पल में देख लेते हैं, एक एग्जाम्पल ले लेते हैं मेटल का। हमारा एसिड क्या हो गया, हम ले लेते हैं एच सी एल, और मेटल हमारे यहाँ क्या हो गया, जेड एन। ठीक, अगर हम इसकी रिएक्शन कराएंगे तो हमें क्या मिलेगा, सॉल्ट मिलेगा। तो सॉल्ट क्या हमारा बन रहा है, Z N C L two plus H two O. यहाँ पे Z N C L two क्या है, एक सॉल्ट है और एच टू गैस रिलीज हुई। ऐसे ही बाकी के रिएक्शंस भी होते हैं। अगर हम किसी भी एसिड की रिएक्शन किसी भी मेटल से करा रहे हैं, जरूरी नहीं वो जेड एन ही हो, कोई और दूसरा मेटल भी हो सकता है। अगर हम किसी भी एसिड की रिएक्शन मेटल से कराएंगे तो हमेशा क्या बनता है, वो सॉल्ट फॉर्म होता है और एच टू गैस रिलीज होती है। ऐसे ही सेकंड है, अगर एसिड का अगर हम रिएक्शन मेटल ऑक्साइड से करा रहे हैं तो भी क्या बन रहा है हमारा, सॉल्ट बनता है और वाटर रिलीज होता है। एग्जाम्पल देख लेते हैं, एच सी एल ले लेते हैं प्लस मेटल ऑक्साइड हमारा क्या हो गया, सी ए ओ, और इसकी रिएक्शन अगर हम कराते हैं तो हमारा क्या बनता है, सॉल्ट बनेगा, C A C L two plus water बनेगा एच टू ओ। यहाँ पे जब हमने मेटल का रिएक्शन कराया था तो हमारी एच टू गैस रिलीज हुई थी, लेकिन जब मेटल ऑक्साइड के साथ रिएक्शन कराया गया तो हमारे यहाँ पे क्या बना है, वाटर बना है। यहाँ पे डिफरेंस आया, पहले एच टू गैस थी, अब वाटर है। ठीक, थर्ड देखते हैं मेटल की रिएक्शन, अगर हम एसिड की रिएक्शन मेटल कार्बोनेट या मेटल बाय कार्बोनेट के साथ कराते हैं तो हमारा क्या क्या बनता है, सॉल्ट बनता है, वाटर बनता है और सी ओ टू गैस रिलीज होती है। एग्जाम्पल देख लेते हैं इसके भी।
S C L plus N A two C O three, ये हो गया हमारा मेटल कार्बोनेट। तो ये हो गया N A C L two C L, हमारे ये क्या बना, सॉल्ट बना और वाटर बनेगा S two O plus C O two, ये हो गया हमारा। ठीक, यहाँ पे N A C O three क्या था हमारा, मेटल कार्बोनेट। अब ये मेटल बाइकार्बोनेट का देख लेते हैं। मेटल बाइकार्बोनेट का अगर रिएक्शन कराएँगे तो S C L plus N A H C O three, अगर इसकी रिएक्शन हम करा रहे हैं तो हमारा क्या बनेगा, N A C L plus water S two O plus C O two. ठीक, ये हमारा क्या हो गया, रिलीज हो जाएगा, सी ओ टू एक गैस फॉर्म में रिलीज होगा। ठीक, ये भी अब यहाँ पे भी देखो सेम था हमारा, बस क्या था, मेटल बाइकार्बोनेट था, तो भी हमारी सेम चीजें बनी है। तो ये क्या है, हमारी एसिड की प्रॉपर्टीज है। एसिड के बाद हम कुछ बेस की प्रॉपर्टीज देख लेते हैं। बेस की प्रॉपर्टी में भी सेम, जैसे अभी हमने एसिड की मेटल से रिएक्शन कराई थी तो हमारा सॉल्ट और एच टू गैस बन रहा था, वैसे ही अगर हम बेस की मेटल से रिएक्शन कराते हैं तो वहां पे भी हमारा क्या बनता है, सॉल्ट बनता है और एच टू गैस रिलीज होती है। इसका एग्जाम्पल देख लेते हैं। बेस क्या अभी हमने देखे थे, एन ए ओ एच हमारा क्या है, एक बेस है, और मेटल से अगर हम रिएक्शन करा रहे हैं, हमने सॉल्ट एसिड में भी जेड एन से रिएक्शन कराई थी जिंक से, यहाँ पे भी हम जेड एन से ही ले लेते हैं। अगर हम इसकी रिएक्शन कराएँगे तो हमारा क्या बन रहा है, सॉल्ट बनेगा। तो सॉल्ट क्या हो गया हमारा, N A two Z N O two, ये हमारा क्या हो गया, सॉल्ट हो गया, और हमारी गैस कौन से रिलीज हुई, एच टू गैस यहाँ से रिलीज हो गई। यहाँ पे हमारा सॉल्ट क्या है, N A two Z N O two, ये हमारा क्या बना, एक सॉल्ट बन गया। नेक्स्ट देख लेते हैं, बेस की अगर नॉन मेटल ऑक्साइड से रिएक्शन करा रहे हैं, वहां पे हमने मेटल ऑक्साइड से कराई थी, लेकिन बेस में हम क्या कराते हैं, नॉन मेटल ऑक्साइड से कराते हैं। तो अगर नॉन मेटल ऑक्साइड से कराए, जो यहाँ पे हम बेस ले लेते हैं एन ए ओ एच वाला ही, प्लस नॉन मेटल ऑक्साइड हमारा क्या है यहाँ पे एस ओ टू, जो मेटल ऑक्साइड नहीं है, अगर इसकी रिएक्शन हम इससे कराते हैं तो हमारा क्या बनता है, सॉल्ट बन रहा है, N A two S O four बना, प्लस रिलीज क्या हो रहा है हमारा, और वाटर रिलीज हो रहा है, तो यहाँ पे हमारा वाटर रिलीज हो गया। हमारी बेस की केमिकल प्रॉपर्टीज हो गई। अब केमिकल प्रॉपर्टी के बाद हम देख लेते हैं कि हमारे स्ट्रॉन्ग एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस हम किसके बेस पे देखते हैं कि हमारा कौन सा स्ट्रॉन्ग एसिड है, कौन सा स्ट्रॉन्ग बेस है, या फिर वीक एसिड वीक बेस है, तो वो किस बेस पे होते हैं? एच। जैसे स्ट्रॉन्ग एसिड हमने अभी एसिड्स में पढ़ा था कि क्या रिलीज होते हैं अगर वाटर में डिसॉल्व करते हैं तो H प्लस आयन रिलीज होते हैं। तो जिसमें जो वाटर एसिड्स वाटर में डिसॉल्व करने के बाद सबसे ज़्यादा H प्लस आयंस देते हैं उन्हें हम बोलते हैं स्ट्रॉन्ग एसिड्स। और वैसे ही जो बेस वाटर में डिसॉल्व करने के बाद सबसे ज़्यादा OH माइनस आयंस देते हैं उन्हें हम बोलते हैं स्ट्रॉन्ग बेस। ठीक, इसका जस्ट अपोजिट जो एसिड्स हमारे वाटर में डिसॉल्व होने के बाद सबसे कम means less H plus ions देते हैं वो होते हैं हमारे वीक एसिड। और जो आयंस सब वाटर में डिसॉल्व होने के बाद कम OH माइनस आयंस देते हैं वो हमारे होते हैं वीक Bases. एग्जाम्पल्स देख लेते हैं। स्ट्रॉन्ग एसिड कौन कौन से है? HCl है, H2SO4 कैसा है, ये हमारे स्ट्रॉन्ग एसिड्स हो गए। और स्ट्रॉन्ग बेस कौन सा हमारा? NaOH और KOH, ये हमारा क्या हो गया? स्ट्रॉन्ग बेस हो गया। ऐसे ही हमारे वीक बेस क्या थे? जो कम H प्लस आयंस दे रहे हैं, तो कम H प्लस आयन कौन देते हैं? H2CO3, ये भी क्या है? एक एसिड है, लेकिन जब वाटर में डिसॉल्व किया जाता है तो ये कम H प्लस आयंस देता है। वीक बेस कौन सा हमारा? MgOH का होल ट्वाइस, ये हमारा कैसा है? एक वीक बेस है। तो ये हमारे स्ट्रॉन्ग एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस को पता करने का तरीका है कि स्ट्रॉन्ग एसिड कौन और वीक एसिड कौन से हैं। ठीक, इसके बाद हम देखते हैं, इसके बाद देखते हैं एल्काइल्स। तो एल्काइल्स क्या होते हैं और देख लेते हैं। All bases do not dissolve in water and alkyl is a base that dissolve in water. सारे जो बेस होते हैं ज़रूरी नहीं कि वो वाटर में डिसॉल्व हो जाए, मतलब घुल जाए, लेकिन जो एल्काइल्स होते हैं वो क्या होते हैं, वो वाटर में डिसॉल्व हो जाते हैं, मतलब आसानी से मिल जाते हैं। ठीक, इनको क्या होता है, they are soapy to touch, मतलब इन्हें टच करोगे तो कैसा फील आएगा, जैसे सोप जैसा फील आएगा, जैसे साबुन लगाया हो। और बिटर एंड कोरेसिव, और कैसे होते हैं, कड़वे होते हैं और कोरेसिव होते हैं, मीन्स इन पे जंग लग सकती है। ठीक, नेवर टेस्ट इट और never touch them, they can they can cause harm. लेकिन जो एल्काइल्स होते हैं वो क्या होते हैं, बहुत ज़्यादा हार्मफुल होते हैं। अगर इनको टच किया जाए तो हमारी क्या हो सकती है, हमारी स्किन खराब हो सकती है, जल सकती है, या फिर उस पर रैशेज आ सकते हैं। तो हमें इन्हें टच नहीं करना चाहिए और टेस्ट भी नहीं करना चाहिए। क्यों नहीं करना चाहिए? क्योंकि ये बहुत ज़्यादा हार्मफुल होते हैं। ठीक है, तो एल्काइल्स वो जो वाटर में डिजॉल्व हो जाते हैं और जिनको छूने पे सोपी टच होता है और टेस्ट इनका बिटर होता है, ये हमारे क्या है, एल्काइल्स है। ठीक है, इनके एग्जाम्पल्स देख लेते हैं। Sodium hydroxide, NaOH, sodium hydroxide बोला जाता है NaOH को, potassium hydroxide, KOH, calcium hydroxide, CaOH, ये हमारे क्या है, एल्काइल्स होते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा indicators. Indicators क्या होते हैं?
एसिड और बेस ज़रूरी तो नहीं हम सारे एसिड, अभी हमने देखा एल्काइल्स क्या होते हैं, क्या बेस हैं, लेकिन उनको टच नहीं कर सकते क्योंकि वो हमें हार्म करते हैं। ऐसे ही Acids भी, हम सारे Acids, अभी हमने कुछ Acids ऐसे पढ़े जो हम अपनी डेली लाइफ में यूज़ करते हैं, जो जैसे फ्रूट्स हैं तो उसमें भी Acids हैं, कर्ड है वो भी एसिड, उसमें भी एसिड प्रेजेंट होता है जिसे हम खाते हैं। लेकिन सारे एसिड ऐसे तो नहीं है जिनको हम टच कर सकते हैं, कुछ Acids हार्मफुल भी होते हैं। तो इनको पता लगाने के लिए कि वो एसिड है या बेस, तो हम सारे Acids को टच और टेस्ट नहीं कर सकते, ना ही बेस को सारे को टेस्ट कर सकते हैं या टच कर सकते हैं। तो इनको पता लगाने के लिए जिन चीज़ों का यूज़ किया जाता है उनको बोलते हैं indicators. इंडिकेटर की हेल्प से एसिड और बेस का हम पता लगाते हैं कि कौन से हमारे एसिड हैं और कौन से बेस हैं। Indicators भी टू टाइप्स के होते हैं। फर्स्ट है हमारा ऑल्फैक्टरी indicators और सेकंड है हमारा यूनिवर्सल indicators. फर्स्ट हम ऑल्फैक्टरी indicators देखते हैं। अभी तक जो आप लोगों ने indicators पढ़े होंगे वो नेचुरल indicators और सिंथेटिक indicators पढ़े हैं। अब जो आप पढ़ रहे हो वो ऑल्फैक्टरी indicators है। इसमें देख लेते हैं, those indicators change in acid, acidic and basic medium are called olfactory indicators. जो indicators खुद को चेंज कर लेते हैं एसिड और बेस में, उनको बोला जाता है ऑल्फैक्टरी indicators. जैसे एग्जाम्पल है हमारा वनीला, अनियन, या फिर और भी एग्जाम्पल्स हैं जैसे लिटमस पेपर है और टर्मरिक है, ये भी हमारे क्या है, इसी के एग्जाम्पल्स हैं। ऑल्फैक्टरी indicators क्या करते हैं, चेंज करते हैं खुद को, और जो इनके में इनके जो केमिकल सब्सटेंस होते हैं, मीन्स इसमें क्या चेंजेस आता है, इनमें टू टाइप का चेंज रहता है। पहला चेंज होता है कलर में, मीन्स जो indicators अपना क्या करते हैं, या फिर कलर चेंज करते हैं, कलर चेंज हो जाता है इनका। और दूसरा है या फिर इनमें क्या होता है, इनकी फ्रेग्रेंस चेंज हो जाती है, मतलब इनकी खुशबू चेंज हो जाती है। ठीक है, ऑल्फैक्टरी indicators क्या करते हैं, या फिर अपना कलर चेंज करते हैं या फिर अपनी फ्रेग्रेंस चेंज कर लेते हैं। तो ऐसे indicators जो अपना कलर या फ्रेग्रेंस चेंज करते हैं, उसके, उनकी कलर या फ्रेग्रेंस के अकॉर्डिंग हमें पता चलता है कि वो एसिड है या बेस, उन्हें बोला जाता है ऑल्फैक्टरी indicators. अब कुछ ऐसे indicators देख लेते हैं। फर्स्ट है हमारा लिटमस पेपर। लिटमस पेपर एक हमारा कैसा है, नेचुरल इंडिकेटर है, क्योंकि ये हमें किससे मिलता है, प्लांट से मिलता है, लिटमस के प्लांट से मिलता है हमें ये इंडिकेटर। ठीक है, उससे बनाया जाता है। तो लिटमस पेपर कैसा इंडिकेटर हो गया हमारा? नेचुरल इंडिकेटर है, ठीक है। ये क्या करता है? ये टू कलर्स में होता है, एक ब्लू होता है और रेड होता है। तो जब रेड लिटमस पेपर को एसिड में डाला जाता है तो उसमें कोई भी चेंज नहीं आता, मतलब नो चेंज रहता है, कोई चेंज नहीं होता, रेड का रेड ही रहेगा। लेकिन अगर लेड, रेड लिटमस पेपर को बेस में डाला जाता है तो उसका कलर चेंज हो जाता है और वो किसमें चेंज हो जाता है? ब्लू कलर में। मतलब अगर रेड लिटमस पेपर को आप बेस में डाल रहे हो तो वो ब्लू कलर में चेंज हो जाएगा। ऐसे ही अगर ब्लू लिटमस पेपर को आप एसिड में डालोगे तो वो चेंज होगा, किसमें चेंज हो जाएगा? रेड कलर का बन जाएगा वो। लेकिन बेस में अगर डालोगे तो उसमें कोई भी चेंज नहीं आएगा। तो ये लिटमस पेपर के चेंजेस होते हैं, ठीक है। फिर टर्मरिक, टर्मरिक मतलब हल्दी, वो आप लोग ने घर पे भी देखा होगा। जब आप उसको इंडि रेड, जब आपने टर्मरिक को एसिड में डाला तो उसमें कोई चेंज नहीं आता। मतलब अगर टर्मरिक पे आप एसिड डाल दो या एसिड को टर्मरिक में डालो तो उसमें कोई भी चेंज नहीं आता। पर अगर आप उसे बेस में डालोगे तो वो चेंज हो जाता है। किसमें चेंज हो जाता है? रेड कलर में। मतलब बेस में डालो और रेड कलर में वो चेंज हो जाएगा। कभी कभी आप लोगों ने देखा भी होगा कि घर कभी किसी कपड़े पे हल्दी का दाग लग गया और उसको आप धुलते हो, साबुन लगाते हो तो वो चेंज कलर लेता है, कभी ऑरेंज कभी रेड, ऐसे कलर में चेंज हो जाता है। तो जो सोप भी है वो भी क्या है, एक बेस है, तो वो अपना कलर चेंज कर लेता है। नेक्स्ट है हमारा फिनोप्थलीन। ये कैसा है? ये एक सिंथेटिक indicators है और ये क्या करता है, एसिड को जब इसमें हम एसिड में डालते हैं तो ये कोई भी कलर चेंज नहीं करता, पर अगर हम उसे बेस में डालते हैं तो वो पिंक कलर में चेंज हो जाता है। मेथिल ऑरेंज, मेथिल ऑरेंज भी क्या करता है, एसिड में डालने पे रेड हो जाता है। मेथिल ऑरेंज का कलर कैसा होता है, ऑरेंजेस कलर का होता है ये। ये भी कैसा है, नेचुरल इंडिकेटर है। और ये क्या करता है, जब इसको बेस एसिड में डाला जाता है तो ये रेड कलर में चेंज होता है और बेस में डालने पे ये येलो कलर का हो जाता है। इनके अलावा हमारा होता है रेड कैबेज जूस, वो हमारा जो रेड कैबेज जूस है वो पिंकिश कलर का होता है। उसको जब हम एसिड में डालते हैं तो उसमें वो किसमें अंदर होता है, रेड कलर में ही रहता है, लेकिन जब उसे बेस में डालते हैं तो वो पिंकिश रेड कलर में चेंज हो जाता है, मतलब डार्क मजंटा सा कलर आ जाता है। इसके अलावा और भी हमारे indicators होते हैं, जैसे वेनिला एसेंस है, अनियन है। ये क्या करते हैं, ये अपनी स्मेल चेंज कर लेते हैं। एसिड में डालने पे इनकी स्मेल चेंज नहीं होती, पर जब इन पे बेस डाला जाता है तो इनकी स्मेल चेंज हो जाती है। तो ये हमारे हो गए ऑल्फैक्टरी indicators. नेक्स्ट है हमारा यूनिवर्सल indicators.
यूनिवर्सल indicators वो indicators होते हैं जो हमें सिर्फ ये नहीं बताते कि ये एसिड है या बेस, इस, इनके साथ साथ एसिड और बेस बताने के साथ साथ ये हमें ये भी बताते हैं कि ये कितना ज़्यादा एसिडिक है, मतलब कितना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग एसिड है या कितना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बेस है। तो इसमें क्या होता है, जो हमारे Acids होते हैं वो क्या होते हैं, लेस देन सेवन होते हैं, मतलब लेस देन सेवन रहते हैं, ठीक है। और जो हमारे बेस होते हैं वो सेवन से ज़्यादा होते हैं, मीन्स इधर से अगर हमारा ये आ जाएगा तो ये हमारा क्या होगा, बेस होगा, और इस साइड हमारे जितना बढ़ता जाता है वो हमारा एसिड होता है, और बीच में जो सेवन होता है वो क्या है, न्यूट्रल है, मीन्स न्यूट्रल मीन्स सॉल्ट है। जो बीच का आता है वो हमारा क्या होता है, जो सेवन पे है वो सॉल्ट, इधर जाता बढ़ता जाएगा स्केल तो वो होगा एसिड बेसिक, और सेवन से कम होता जाएगा, मतलब सेवन से वन के बीच में हमारे Acids होते हैं, एट से फोर्टीन के बीच में हमारा बेस होता है, और जो सेवन है वो हमारा न्यूट्रल रहता है। इसको हम कैसे पता लगाते हैं, ये indicators क्या करते हैं अपना कलर के अकॉर्डिंग, जब इनके कलर चेंजेस होते हैं, जैसे अभी हमने बताया कि, आ, कलर्स में चेंजेस आ जाता है, अगर हम रिएक्शन करा रहे हैं तो उसमें क्या होता है, कलर में चेंज हो जाता है। जैसे रेड लिटमस पेपर का था, बताया था कि वो एसिड में डाला तो उसका कलर कैसा हो जाएगा, चेंज नहीं होगा, लेकिन अगर हम उसे बेस में डाल रहे हैं तो वो ब्लू कलर में चेंज हो जाएगा। तो वो ब्लू कलर में चेंज तो हुआ, पर उसकी किस तरह का ब्लू चेंज हुआ, देखो यहाँ पे कई तरह के ब्लूज भी है और वो लास्ट में आते आते पिंक बन गए, तो वो उसके अकॉर्डिंग बताता है हमारी कि अगर जैसे एट है तो बेस क्या हुआ हमारा, उसके बेसिक प्रॉपर्टी क्या है, कम है, लेकिन अगर वो आगे बढ़ता जाएगा, मतलब फोर्टीन, अगर किसी का कलर आ गया पिंक तो वो क्या होगा, एक स्ट्रॉन्ग बेस है। वैसे ही अगर किसी कल, एसिड का कलर रेड है तो वो क्या है, स्ट्रॉन्ग एसिड है। तो वो अपने कलर के अकॉर्डिंग यहाँ पे चेंज करते जाते हैं और वो कलर के अकॉर्डिंग हम ये बता सकते हैं कि कौन कितना स्ट्रॉन्ग एसिड है और कौन कितना स्ट्रॉन्ग बेस है। ठीक, यही चीज यहाँ लिखी है, पढ़ लेते हैं। Those indicator which not only detect nature of other chemical but also detect their acidic और बेसिक स्ट्रेंथ। मीन्स वो indicators जो सिर्फ ये नहीं बताते कि ये एसिड है या बेस है, वो उन केमिकल्स के बारे में सिर्फ इतना ना बताएं कि वो एसिड है या बेस है, इसके अलावा उनकी स्ट्रेंथ भी बताएं कि वो कितना स्ट्रॉन्ग एसिड है या स्ट्रॉन्ग बेस है, तो उसको बोल, वो क्या होते हैं, यूनिवर्सल indicators होते हैं। और इसका एग्जाम्पल है पीएच पेपर। पीएच पेपर हमें क्या बताता है कि एसिड कितना स्ट्रॉन्ग है या कितना वीक है, या बेस कितना स्ट्रॉन्ग है और कितना वीक है। पीएच पेपर की फुल फॉर्म क्या होती है, पीएच की value power of hydrogen. Means जिस भी केमिकल में जितना ज्यादा हाइड्रोजन होगा वो उतना ही ज्यादा स्ट्रॉन्ग एसिड होगा, और अगर कम हाइड्रोजन है तो वो उतना ही स्ट्रॉन्ग बेस होगा, ठीक है। तो जित पीएच पेपर क्या है, एसिड और बेस की बताता है, उसकी फुल फॉर्म हो गई पावर ऑफ हाइड्रोजन। जैसे यहाँ पे मैंने कुछ लिख भी रखे हैं कि हमारे जो एसिड होते हैं, सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्ग एसिड कौन सा होता है, स्टमक का। स्टमक में कौन सा एसिड होता है हमारा, एच सी एल। फिर सेकंड, हमारा सेकंड नंबर पे क्या है, लेमन। लेमन में कौन सा एसिड मिलता है हमें, सिट्रिक एसिड है। वैसे ही थर्ड फिर विनेगर है। फोर्थ पे हमारा वाइन है। वाइन पे अगर वाइन का टेस्ट किया जाएगा तो उसका कलर कैसे आएगा, येलोश में आएगा, तो वो कैसा है, है वीक वाइन है। फिर फिफ्थ पे हमारा कॉफी, सिक्स हमारा जो शो करता है वो मिल्क है। सेवन वाटर, वाटर कैसा होता है, न्यूट्रल होता है, ना एसिडिक है ना ही बेसिक है। और बेस में क्या आता है हमारा सॉल्ट, वो ब्लड हमारा क्या है, बेसिक होता है, बेस में है। नाइन्थ में है हमारा बेकिंग सोडा, टेंथ पे आता है हमारा मिल्क ऑफ मैग्नीशिया, ट्वेल्व पे हमारा सोप, सोप साबुन भी हमारा कैसा है, बेसिक है, और उसकी स्ट्रेंथ कितनी है, ट्वेल्थ। पीएच पेपर के अकॉर्डिंग उसकी स्ट्रेंथ कितनी होती है, ट्वेल्व, ठीक है। थर्टीन पे हमारा ब्लीचिंग पाउडर, ब्लीच। फोर्थ पे हमारा है ड्रेन क्लीनर, ठीक है। तो ये क्या था हमारा पीएच पेपर है। और ये क्या होता है हमारा न्यूट्रल पीएच पेपर हमारे क्या है, एक यूनिवर्सल इंडिकेटर है, ठीक। तो ये हमारे हो गए indicators. हमने कौन कौन से indicators पढ़े, फर्स्ट पढ़ा हमने ऑयल फैक्टर इंडिकेटर्स, सेकंड पढ़ा हमने universal indicator. Oil factor indicator में कौन कौन से indicators थे, लिटमस पेपर था, टर्मरिक था, फिनोफ्थलीन था, मेथिल ऑरेंज था, वेनिला एसेंस था, अनियन है, ये सारे कैसे हैं, ऑयल फैक्टर indicators. और यूनिवर्सल इंडिकेटर कौन सा है, पीएच पेपर, ठीक है। और पीएच पेपर हम किसकी हेल्प से देखते हैं, पीएच स्केल की हेल्प से देखते हैं। पीएच स्केल हमारा कहाँ से स्टार्ट होता है, वन से फोर्टीन तक स्टार्ट होता है, जिसमें वन से सेवन तक अगर हमारा स्केल पे कोई नम, जो हमारा कलर आ रहा है, अगर ये कलर किसी केमिकल का आता है तो वो क्या उसकी प्रॉपर्टी होती है एसिडिक। नाइन से फोर्टीन तक जो हमारा वो सॉरी एट से फोर्टीन तक अगर हमारे इसमें के कोई कलर आ रहे हैं तो उस केमिकल की प्रॉपर्टी होगी बेसिक, और अगर सेवन्थ वाला कलर आता है तो उसकी प्रॉपर्टी होती है न्यूट्रल, ठीक है। और न्यूट्रल कौन सा हमारा है, पानी, जो हम पानी पीते हैं वो कैसा है, न्यूट्रल है। ब्लड हमारा क्या हो गया, बेसिक है, ठीक है। तो ये तो हमारा यूनिवर्सल इंडिकेटर था पीएच पेपर, ठीक है। अब पीएच पेपर का हम यूज देख लेते हैं, हमारी डे, जो डेली लाइफ है उसमें हमारे पीएच पेपर की क्या इंपॉर्टेंट है, पीएच स्केल की क्या इंपॉर्टेंट होती है।
ठीक है। Our body works within the pH scale range zero seven point zero to seven point eight. जो हमारी डेली, जो हमारी बॉडी जो वर्क करती है वो पीएच रेंज के अकॉर्डिंग ही, जो भी हमने पीएच पेपर देखा था, पीएच स्केल देखा था, उसके अकॉर्डिंग ही हमारे पीएच स्केल के अकॉर्डिंग ही वर्क करती है, जिसमें हमारा जो बॉडी का स्केल होता है वो कितना होता है, 7.0 से 7.8 तक होता है, मीन्स हमारा न्यूट्रल स्केल होता है। अभी मैंने बताया था कि 7 कैसा है, न्यूट्रल स्केल है। Living organism can survive only in a narrow range of pH change. जो लिविंग ऑर्गेनिज्म है वो केवल तभी सर्वाइव कर सकते हैं जब उनकी जो बॉडी का जो स्केल है वो नैरो रहे पीएच में। नेक्स्ट है हमारा when pH of rain water is less than 5.6 it is called acidic rain. हम लोग ने बहुत सुन रखा है कि एसिडिक रेन कहीं कहीं पे एसिड रेन हो जाती है तो सारी फसलें और बहुत सारा नुकसान हो जाता है इन चीज़ों का। तो वो क्या होता है, जब एसिड रेन होती है। एसिड रेन कब होती है, जब जो पानी बरस रहा होता है, पानी आता है, उसका जो पीएच स्केल है वो किससे कम हो जाता है, 5.6 से नीचे चला जाता है, तो उसे कहते हैं एसिड रेन। टूथ डिके बिलो 5.5, दांत अगर हमारे दांतों का जो हमारे मुंह का पीएच स्केल क्या होता है 5.5 से कम हो जाए तो हमारे जो दांत होते हैं वो खराब होना शुरू हो जाते हैं। तो हमारी बॉडी दांतों के लिए 5.5 के नीचे का स्केल कैसा होता है, हार्मफुल होता है, उससे हमारे टीथ खराब होते हैं। pH in our digestive system, हमारी डाइजेस्टिव सिस्टम में भी, हमारी जो डाइजेस्टिव सिस्टम है उसमें कौन सा एसिड होता है, एचसीएल होता है। तो पीएच स्केल हमारा क्या है, उसमें भी है। अगर एचसीएल हमारा बढ़ जाता है तो वो हमारे लिए बॉडी में क्या करता है, एसिडिक ज़्यादा देता है, और एसिडिक की वजह से क्या हो जाता है, हमारे बॉडी में कई सारी तरह की बीमारियां होने लगती हैं, हमें एसिड्स प्रॉब्लम हो जाती है। तो पीएच स्केल हमारी डाइजेस्टिव सिस्टम में भी हेल्प करता है। नेक्स्ट है हमारा antacid. अभी हमने ऊपर देखा था कि हमारी बॉडी में क्या होता है, एचसीएल होता है, डाइजेस्टिव सिस्टम में हमारी एचसीएल हेल्प करती है। तो कभी-कभी क्या होता है, एसिड ज़्यादा हो जाता है, तो उस एसिड को कम करने के लिए हम दवाई लेते हैं। जब एसिडिटी की प्रॉब्लम होती है तो क्या किया जाता है, दवाई ली जाती है, जैसे इनो है या फिर कोई और सी मेडिसिन ली जाती है, तो उस मेडिसिन को बोला जाता है antacid. ये क्या होता है, एक बेस होता है। अब एसिड को न्यूट्रलाइज करने के लिए अभी हमने देखा था कि एसिड न्यूट्रलाइज न्यूट्रलाइज करने के लिए क्या करा जाता है, जब एसिड और बेस को मिलाया जाता है तो क्या बनता है? हमारा सॉल्ट बनता है। और सॉल्ट क्या है? एक न्यूट्रल है। तो जब एसिड हमारे पेट में ज़्यादा बनने लगता है तो उसको ख़त्म करने के लिए क्या करते हैं? बेस लेते हैं ऊपर से। तो उस बेस को क्या बोला जाता है? antacid बोला जाता है। मीन्स जो भी हमारी हम दवाइयाँ लेते हैं, जैसे इनो ले रहे हैं या फिर कोई और मेडिसिन ले रहे हैं, तो ये सारी क्या है? एक बेस है जो हमारे पेट की एसिडिक प्रॉब्लम को ख़त्म करने में हेल्प करता है। और इसका एग्जाम्पल क्या है? बेकिंग सोडा। बेकिंग सोडा का फॉर्मूला होता है N A S C O three और इसका केमिकल नेम होता है सोडियम बायो सोडियम कार्बोनेट। ठीक है, ये क्या करता है? एक हमारे बेस का काम करता है जो हमारे पेट के एसिड को कम करता है। ऐसे ही milk of magnesia M G O H का होल ट्वाइस, ये भी क्या करता है? हमारी बॉडी का बेस को कम करता है। तो ये कब लेते हैं हम? जब हमारी बॉडी में मतलब एसिडिटी की प्रॉब्लम ज़्यादा हो जाती है तो जिसका यूज़ किया जाता है, जिन मेडिसिन का यूज़ किया जाता है उनको बोला जाता है antacids. आई होप आप लोगों को इतना समझ में आया होगा। इसके आगे का सॉल्ट हम नेक्स्ट वीडियो में कंटिन्यू करेंगे, उसमें हम सॉल्ट्स पढ़ेंगे और आपके सिलेबस में फाइव टाइप के सॉल्ट्स हैं तो उनको भी हम आगे नेक्स्ट वीडियो में कंटिन्यू करेंगे।